हेलो स्टूडेंट्स, अभी हम लोग क्लास बारह इकोनॉमिक्स में इकोनॉमिक्स के सेकंड बुक यानी मैक्रो इकोनॉमिक्स समष्टि अर्थशास्त्र में सरकारी बजट यानी गवर्नमेंट बजट चैप्टर से रिलेटेड सभी सब्जेक्टिव शॉर्ट क्वेश्चन आंसर को पढ़ेंगे। इस चैप्टर से एग्जाम में शॉर्ट क्वेश्चन ही आएगा आपका JAC board term two exam में। तो चलिए अभी हम लोग क्लास बारह JAC board term two exam पाँच अप्रैल यानी कल के एग्जाम के लिए क्लास बारह इकोनॉमिक्स में इकोनॉमिक्स का सेकंड बुक में सरकारी बजट यानी गवर्नमेंट बजट चैप्टर से most very very important subjective question answer को पढ़ते हैं। देखिए वीडियो के अंत तक। देखिए पहला इंपॉर्टेंट टॉपिक है सरकारी बजट से आप क्या समझते हैं। सरकारी बजट से आप क्या समझते हैं, यह बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट टॉपिक है, बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट टॉपिक है। सरकारी बजट क्या है, इसको बढ़िया से याद कर लीजिएगा। सरकारी बजट से क्या तात्पर्य है। आगे देखिए, आगे है दो नंबर, सरकारी बजट के क्या उद्देश्य हैं। सरकारी बजट के क्या उद्देश्य हैं? अर्थव्यवस्था में आर्थिक विकास की गति को तेज करना, पिछड़े हुए क्षेत्र को विकसित करना, आय की असमानताओं को कम करना। आगे है अर्थव्यवस्था में तेजी एवं मंदी की स्थिति को नियंत्रित करना, आय एवं रोजगार में वृद्धि करना। ये सब सरकारी बजट बनाने का उद्देश्य है। आगे देखिए क्वेश्चन नंबर तीन, बजट के क्या-क्या संघटक हैं। बजट के दो संघटक हैं। पहला बजट प्राप्तियां यानी आय, जो दो प्रकार का होता है, राजस्व प्राप्तियां एवं पूंजीगत प्राप्तियां। और दूसरा है बजट व्यय, जो दो प्रकार का होता है, पहला है राजस्व व्यय एवं दूसरा है पूंजीगत व्यय। ठीक है, चलिए आगे देखिए क्वेश्चन नंबर चार, बजट प्राप्तियां यानी बजट आय क्या होती है। एक वित्तीय वर्ष में सरकार को सभी साधनों या स्रोतों से प्राप्त होने वाली मौद्रिक आय को बजट प्राप्तियां कहते हैं। आगे है पाँच नंबर सवाल, बजट व्यय, बजट व्यय एक्सपेंडिचर क्या होती है। उत्तर, सरकार द्वारा एक वित्तीय वर्ष में किए जाने वाले अनुमानित व्यय को बजट व्यय कहते हैं। आगे टॉपिक है राजस्व प्राप्तियां एवं पूंजीगत प्राप्तियां में क्या अंतर है। राजस्व आय एवं पूंजीगत आय में क्या अंतर है। पहला है राजस्व प्राप्तियां, वे प्राप्तियां जिससे सरकार का न कोई दायित्व उत्पन्न होता है और न ही सरकार की परिसंपत्तियों में कोई कमी होती है। राजस्व प्राप्तियां यानी राजस्व आय कहलाती है। उदाहरण के लिए सरकार को दिया जाने वाला टैक्स।
आगे है दूसरा, पूंजीगत प्राप्तियां। वे प्राप्तियां जिससे सरकार का दायित्व भी उत्पन्न होती है और परिसंपत्तियों में कमी भी होती है, पूंजीगत प्राप्तियां कहलाती है। उदाहरण के लिए सरकार द्वारा लिया जाने वाला ऋण। आगे है सात नंबर सवाल, राजस्व व्यय एवं पूंजीगत व्यय में क्या अंतर है? राजस्व व्यय एवं पूंजीगत व्यय में क्या अंतर है? ये सभी क्वेश्चन क्वेश्चन बैंक से लिए गए हैं जो बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंट हैं कल के science and commerce economics exam के लिए। आप लोग एकदम बढ़िया से तैयारी कीजिए कल के एग्जाम के लिए। देखिए, पहला राजस्व व्यय क्या है? सरकार द्वारा एक वित्तीय वर्ष में किए जाने वाला वह अनुमानित व्यय जिसके फलस्वरूप न तो सरकार की परिसंपत्तियों का निर्माण होता है और न ही दायित्व में कोई कमी होती है। उदाहरण के लिए छात्रवृत्ति, वृद्धा पेंशन, बेरोजगारी भत्ता आदि। दूसरा है पूंजीगत व्यय। सरकार द्वारा एक वित्तीय वर्ष में किए जाने वाले वह अनुमानित व्यय जिसके फलस्वरूप सरकार की परिसंपत्तियों में वृद्धि होती है और दायित्व में कमी भी होती है। उदाहरण के लिए सार्वजनिक व्यय, सरकार द्वारा ऋण की वापसी। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं। टैक्स क्या है, कर क्या है, टैक्स किसको कहते हैं समझिए। टैक्स क्या है, कर क्या है? उत्तर, यह एक अनिवार्य या आवश्यक नेसेसरी भुगतान है, पेमेंट है, जो एक व्यक्ति या फर्म द्वारा सरकार को दिया जाता है, परंतु सरकार द्वारा उस व्यक्ति या फर्म को डायरेक्ट रूप में कोई लाभ नहीं मिलता है। टैक्स एक अनिवार्य या आवश्यक भुगतान है जो एक व्यक्ति या फर्म द्वारा सरकार को दिया जाता है, परंतु सरकार द्वारा उस व्यक्ति या फर्म को डायरेक्ट रूप में कोई विशेष लाभ नहीं मिलता है। आगे देखिए, आगे है टैक्स की क्या विशेषताएं हैं, कर की क्या विशेषताएं हैं, कर का क्या गुण है, टैक्स का क्या गुण है, समझिए। पहला, यह एक अनिवार्य भुगतान है। दूसरा, सरकार टैक्स देने वाले को बदले में कोई विशेष लाभ नहीं देती है। तीसरा, टैक्स से प्राप्त होने वाली राशि या आय का उपयोग सार्वजनिक या समाज कल्याण के लिए खर्च होता है। चौथा चौथा है टैक्स वस्तुओं या सेवाओं पर या आय पर लगाया जाता है, परंतु इसका भुगतान व्यक्ति ही करते हैं। पांचवा, टैक्स का भुगतान निश्चित समय पर किया जाता है और नहीं देने पर उसे दंडित किया जा सकता है। आगे है कर प्राप्तियां एवं गैर कर प्राप्तियां के उदाहरण दीजिए। कर प्राप्तियां एवं गैर कर प्राप्तियों के उदाहरण दीजिए। पहला, कर प्राप्तियां टैक्स रिसिप्ट, इसमें आएगा आय कर, इनकम टैक्स, निगर निगम कर, संपत्ति कर, उपहार कर, सीमा शुल्क, उत्पाद शुल्क, बिक्री कर, सेवा कर आदि।
दूसरा है बी नंबर, गैर कर प्राप्तियां, नॉन टैक्स रिसिप्ट। इसमें आएगा फीस, लाइसेंस, परमिट, जब्त संपत्ति, दंड एवं जुर्माना, सार्वजनिक उपकरणों से आय। ठीक है, टैक्स रिसिप्ट में सिर्फ टैक्स आएगा, इनकम टैक्स, निगम टैक्स, संपत्ति कर, उपहार कर, सीमा शुल्क, उत्पाद शुल्क, बिक्री कर, सेवा कर, ये सब आएगा। और नॉन टैक्स में फीस, लाइसेंस, परमिट, जब्त संपत्ति, दंड, जुर्माना, ये सब आएगा। आगे देखिए क्वेश्चन नंबर ग्यारह, direct tax and indirect tax. Direct tax और इनडायरेक्ट टैक्स, प्रत्यक्ष कर एवं अप्रत्यक्ष कर में अंतर बताइए। यह क्वेश्चन इस चैप्टर का सबसे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। इस चैप्टर का सबसे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है प्रत्यक्ष कर एवं अप्रत्यक्ष कर में अंतर बताइए, अंतर स्पष्ट करें। Direct tax and indirect tax क्या होता है समझिए। पहला है प्रत्यक्ष कर। प्रत्यक्ष कर वह टैक्स होता है जो जिस व्यक्ति पर लगाया जाता है वह व्यक्ति ही इसका भुगतान करता है। इस टैक्स को किसी दूसरे व्यक्ति पर टाला या छोड़ा या हस्तांतरित नहीं किया जा सकता है। दूसरे शब्दों में, जब किसी टैक्स का काराघात एवं कारापात एक ही व्यक्ति पर पड़ता है तो उसे प्रत्यक्ष कर कहते हैं। जैसे इनकम टैक्स, संपत्ति कर, निगम कर, उपहार कर आदि। आगे है दूसरा अप्रत्यक्ष कर। अप्रत्यक्ष कर वह टैक्स होता है जो जिस व्यक्ति पर लगाया जाता है वह व्यक्ति इसका पेमेंट न करके, भुगतान न करके किसी दूसरे व्यक्ति पर ट्रांसफ़र कर देता है। अर्थात इस टैक्स को दूसरे व्यक्ति पर टाला, छोड़ा या हस्तांतरित किया जा सकता है। दूसरे शब्दों में, जब किसी टैक्स का काराघात एवं कारापात एक ही एक व्यक्ति पर नहीं पड़ता है, एक ही व्यक्ति पर नहीं पड़ता है, अलग-अलग व्यक्ति होता है, किसी पर टैक्स लगता है, कोई दूसरा चुकाता है, उसे अप्रत्यक्ष कर कहते हैं। जैसे बिक्री कर, उत्पाद कर, जीएसटी आदि। आगे देखिए, आगे है आनुपातिक कर क्या है। आनुपातिक कर किसको बोलते हैं समझिए। उत्तर, यह वह टैक्स है जिसमें सभी आय वर्ग के लोगों से एक ही दर पर टैक्स लगाया जाता है, चाहे व्यक्ति अमीर हो या गरीब हो। अर्थात अनुपातिक कर की दर गरीब एवं अमीर दोनों व्यक्तियों के लिए एक समान होती है, जैसे बिक्री कर, उत्पाद कर। आगे देखिए, आगे है क्वेश्चन नंबर तेरह, प्रगतिशील कर क्या है। प्रगतिशील कर किसको कहते हैं। उत्तर, यह वह टैक्स है जिसका रेट आय बढ़ने के साथ बढ़ती है और आय घटने से घट जाती है। अर्थात यह टैक्स अमीर व्यक्तियों के लिए अधिक एवं गरीब व्यक्ति के लिए कम होता है, जैसे इनकम टैक्स।
आगे देखिए चौदह नंबर, प्रतिगामी कर किसे कहते हैं? प्रतिगामी कर क्या है? उत्तर, यह वह टैक्स है जो आय बढ़ने से घटती है एवं आय घटने के साथ बढ़ती जाती है, अर्थात यह टैक्स अमीरों पर कम एवं गरीबों पर अधिक पड़ता है, जैसे mobile recharge tax, mobile recharge tax. आगे देखिए, आगे है क्वेश्चन नंबर पंद्रह, सरकार द्वारा लिया गया ऋण पूंजीगत प्राप्तियां क्यों है? सरकार द्वारा लिया गया ऋण पूंजीगत प्राप्तियां क्यों कहलाती है? उत्तर, क्योंकि इससे सरकार का दायित्व भी उत्पन्न होती है और परिसंपत्तियों में कमी भी होती है। ठीक है, सरकार द्वारा लिया जाने वाला ऋण पूंजीगत प्राप्तियां इसलिए कहलाती है क्योंकि इससे सरकार का दायित्व भी उत्पन्न होती है और परिसंपत्तियों में कमी भी होती है। आगे देखिए क्वेश्चन नंबर सोलह, सरकार को दिया जाने वाला टैक्स, सरकार को प्राप्त होने वाला टैक्स राजस्व प्राप्तियां क्यों है? क्योंकि इससे सरकार का न तो कोई दायित्व उत्पन्न होता है और न ही सरकार की परिसंपत्तियों में कोई कमी होती है। आगे देखिए क्वेश्चन नंबर सत्रह, सार्वजनिक व्यय के क्या-क्या प्रकार होते हैं? सार्वजनिक व्यय जो सरकार करती है के निम्नलिखित प्रकार हैं। पहला, विकासात्मक व्यय जो विकास के लिए खर्च होता है। दूसरा, गैर विकासात्मक व्यय जो विकास को छोड़कर खर्च होता है। तीसरा, योजना व्यय जिसमें योजना बनाकर खर्च किया जाता है, सड़क पर, पुल पर, स्कूल पर। चौथा, गैर योजना व्यय जो अचानक बिना योजना बनाए खर्च होता है। आगे देखिए, आगे है अठारह नंबर सवाल, एट्टी नंबर सवाल देखिए, विकासात्मक व्यय क्या है? विकासात्मक व्यय किसे कहते हैं? यह वह व्यय है जो देश की आर्थिक एवं सामाजिक विकास के लिए किया जाता है, जैसे कृषि एवं औद्योगिक विकास, शिक्षा, स्वास्थ्य, पर्यावरण आदि पर किया गया खर्च। आगे है उन्नीस नंबर सवाल, गैर विकासात्मक व्यय क्या है? सरकार की आवश्यक सेवाओं पर किया गया व्यय गैर विकासात्मक व्यय कहलाता है, जिसका देश के विकास कार्यों के साथ कोई आर्थिक संबंध नहीं होता है, जैसे पुलिस प्रशासन, सेना, कानून, वृद्धा पेंशन आदि पर किया गया खर्च। आगे है योजना व्यय। यह वह व्यय है जो सरकार द्वारा योजना बनाकर योजना विकास कार्यक्रमों पर खर्च होता है, जैसे सड़कों, पुलों, स्कूलों, अस्पतालों, बांधों आदि के निर्माण पर किया गया खर्च। आगे है गैर योजना व्यय क्या है? उत्तर, यह वह व्यय है जो सरकार द्वारा बिना योजना बनाए अचानक खर्च करनी पड़ती है, जैसे बाढ़, सूखा, भूकंप आदि अप्रत्याशित अचानक हुई दुर्घटनाओं पर किया गया खर्च।
आगे देखिए, आगे है बजट के कितने प्रकार होते हैं। बजट के दो प्रकार होते हैं, पहला संतुलित बजट, दूसरा असंतुलित बजट, जो दो प्रकार के होते हैं, अतिरेक बजट एवं घाटे का बजट। आगे देखिए, आगे बोल रहा है क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी थ्री, संतुलित बजट क्या है? संतुलित बजट किसे कहते हैं? यह वह बजट है जिसमें सरकार की आय एवं व्यय दोनों आपस में बराबर होते हैं, अर्थात संतुलित बजट में सरकार की आय बराबर सरकार की व्यय होती है। इसका अर्थव्यवस्था में आर्थिक क्रियाओं के स्तर पर कोई प्रभाव नहीं पड़ता है। आगे देखिए ट्वेंटी फोर, असंतुलित अनबैलेंस बजट क्या है? असंतुलित बजट किसे कहते हैं? यह वह बजट है जिसमें सरकार की आय एवं व्यय दोनों आपस में बराबर नहीं होते हैं, अर्थात इसका अर्थव्यवस्था में आर्थिक क्रियाओं के स्तर पर गहरा प्रभाव पड़ता है। ट्वेंटी फाइव देखिए, बचत का बजट अतिरेक बजट क्या है? ट्वेंटी फाइव, बचत का बजट अतिरेक बजट क्या है? उत्तर, यह वह बजट है जिसमें सरकार की अनुमानित आय सरकार के अनुमानित व्यय से अधिक होती है, यानी अतिरेक बजट में सरकार की आय सरकार की व्यय से अधिक होती है। अतिरेक बजट अर्थव्यवस्था में मंदी को उत्पन्न करती है, जिससे अर्थव्यवस्था का संकोचन होता है और मुद्रा स्फीति उत्पन्न होने नहीं देती है। आगे देखिए, आगे है ट्वेंटी सिक्स, घाटे का बजट क्या है? घाटे का बजट किसे कहते हैं? यह वह बजट है जिसमें सरकार की अनुमानित आय सरकार के अनुमानित व्यय से कम होती है, यानी सरकार का अनुमानित व्यय आय से अधिक होती है। घाटे का बजट में अनुमानित आय सरकार के अनुमानित व्यय से कम होती है, यानी व्यय अधिक होती है। घाटे का बजट अर्थव्यवस्था को मंदी से निकालकर उसका विस्तार करने में सहायक होती है। ठीक है, घाटे का बजट अर्थव्यवस्था को मंदी से निकालकर उसका विस्तार करने में फायदेमंद होता है, सहायक होता है। आगे देखिए, आगे इंपॉर्टेंट टॉपिक है घाटे का बजट के गुण एवं दोष लिखिए। घाटे का बजट का गुण क्या है, दोष क्या है, समझिए। घाटे के बजट से यह पता चलता है कि कुल व्यय एवं कुल आय के अंतर को पूरा करने के लिए सरकार को या तो उधार लेना है या परिसंपत्तियों की बिक्री करनी है। इससे सरकार के दायित्वों में वृद्धि होती है या परिसंपत्तियों में कमी होती है। ये आपका घाटे के बजट का गुण हुआ, गुण।
अब देखिए दोष, अब दोष देखिए, दोष क्या है? घाटे के बजट होने से सरकार को घाटा पूरा करने के लिए ऋण की जरूरत पड़ती है, जिसका अर्थव्यवस्था पर प्रतिकूल यानी खराब प्रभाव पड़ता है। जब सरकार ऋण लेकर काम चलाएगा तो अनिवार्य सेवा को ही पूरा करेगा, बाकी कोई एक्स्ट्रा सुविधा नहीं मिलेगा, जिसका अर्थव्यवस्था पर खराब प्रभाव पड़ेगा। आगे देखिए, आगे इंपॉर्टेंट टॉपिक है ट्वेंटी एट, ट्वेंटी एट देखिए, राजकोषीय नीति एवं मौद्रिक नीति में क्या अंतर है? राजकोषीय नीति एवं मौद्रिक नीति में क्या अंतर है? उत्तर, राजकोषीय नीति, इस नीति का संबंध सार्वजनिक आय व्यय एवं ऋण अर्थात सरकार के बजट से होता है। इसका निर्धारण सरकार का वित्त मंत्री, सरकार का वित्त मंत्रालय करता है। दूसरा, मौद्रिक नीति, इस नीति का संबंध मुद्रा की पूर्ति एवं साख मुद्रा के निर्देशन नियंत्रण से है। इसका निर्धारण देश का केंद्र बैंक करता है। भारत में मौद्रिक नीति को आरबीआई लागू करती है। आगे देखिए ट्वेंटी नाइन, ट्वेंटी नाइन देखिए, ऋणों का भुगतान पूंजीगत व्यय क्यों है? जब सरकार ऋण का भुगतान कर देती है तो वह पूंजीगत व्यय कहलाती है। क्यों? क्योंकि इसके फलस्वरूप सरकार की परिसंपत्तियों में वृद्धि होती है और दायित्व में कमी होती है। आगे देखिए लास्ट क्वेश्चन थर्टी, आखिरी क्वेश्चन देखिए थर्टी नंबर सवाल, आर्थिक सहायता को राजस्व व्यय क्यों माना जाता है? आर्थिक सहायता को राजस्व व्यय क्यों कहते हैं? क्योंकि इसके फलस्वरूप ना तो सरकार की परिसंपत्तियों का निर्माण होता है और न ही दायित्व में कोई कमी होती है। तो चलिए अभी हम लोग मोस्ट वेरी वेरी इंपॉर्टेंट सरकारी बजट चैप्टर से related thirty subjective very very important question को देखें, जो आपके 5 अप्रैल यानी कल के एग्जाम के लिए वरदान साबित होगी।